नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका अपने YouTube चैनल में। तो दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ mix veg की एकदम ज़बरदस्त रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान होगा। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने देखिए एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, उसके बाद मैंने थोड़ी सी फ्रोज़न मटर लिया है, इसको मैं गर्म पानी में भिगो कर रखी थी। मैंने पत्ता गोभी लिया है और एक मीडियम साइज़ का प्याज, थोड़ी सी मैंने फूल गोभी, शिमला मिर्च और टमाटर। सब्जियों को आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं, जैसा भी आपको पसंद हो। मैंने देखिए गैस पर कढ़ाई रख दिया। उसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच लो फ्लेम पर तेल। तेल गरम हो जाने के बाद मैंने इसमें जीरा डाला है और जीरा चटक जाने के बाद मैंने देखिए अदरक और लहसुन और हरी मिर्च को कूट कर रखा था, इसको हम इसमें डालेंगे और कुछ देर तक हम इन्हें भूनेंगे तेल में। तो देखिए मैंने गैस का फ्लेम थोड़ा हाई कर दिया, मैंने इसमें हल्दी डाल दिया तेल में ही, जिससे कि कलर सुंदर लगे देखने में। तो कुछ देर तक हम इसको पका लेंगे। फिर मैंने देखिए एक मीडियम साइज़ की प्याज जो कट करके रखी थी उसको मैं इसमें डालकर थोड़ी देर के लिए गैस का फ्लेम लो टू मीडियम करेंगे और इसको अच्छे से पकाएंगे। प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाने के बाद मैंने देखिए इसमें आलू और आ, मटर, जो फ्रोज़न मटर मैंने इसमें डाला है उसको मैं डाल दी, क्योंकि ये थोड़ी सी पकने में टाइम लगती हैं सब्जियां, इसलिए हम इसको थोड़ा पहले ही पका लेंगे। और गैस का फ्लेम हम लो करके थोड़े दो से तीन मिनट तक हम इनको भूनने के बाद बाकी की हम सब्जियां इसमें डालेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें पत्ता गोभी डाल दिया। तो फिर आप अपने पसंद के हिसाब से इसमें और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं। अगर आप बीन्स खाते हैं तो बीन्स, बाकी हरी सब्जियां कुछ भी आप अपने पसंद की ऐड कर सकते हैं। देखिए मैं सारी सब्जियों को इसमें अब डाल रही हूँ। आप तो इसमें हम अच्छे से पहले सब्जी जितनी भी मैंने कट करके रखी थी उसको मैं इसमें डाल दूँगी और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। देखिए कुछ इस तरह से, इसका नाम ही है mix veg, तो हम बहुत तरीके की सब्जियों से हम इसको बना सकते हैं एक साथ। तो ये देखिए मैं इसमें अच्छे से मिलाकर लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक हम इसको भूनेंगे। बीच बीच में हम इसको चलाते रहेंगे ताकि ये कढ़ाई को पकड़े ना। तो दोस्तों देखिए कुछ इस तरह से हम सब्जियों को दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे। तो ये देखिए हमारी सब्जी कुछ इस तरह से मैं थोड़े थोड़े देर पर इसको चला रही हूँ। कुछ देर तक मैं इसको ढक कर पकाऊंगी ताकि सब्जियाँ एकदम से सॉफ्ट हो जाए। थोड़ा सा ये पकने में टाइम लगता है, इस वजह से हम इसको लो फ्लेम पर ही पकाएंगे। फिर ये देखिए मैं इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला मैं इसमें डाल रही हूँ। थोड़ा सा नमक डालेंगे आधा चम्मच और आधा चम्मच मैं इसमें लाल मिर्च डाल रही हूँ। मसाले आप थोड़ा कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मसाला नहीं डालेंगे इसमें। थोड़ा कम मसाले डालकर बनाएंगे तो सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो देखिए मसालों को डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मसाले के साथ भूनूंगी। फिर थोड़ी देर के लिए हम इसको ढककर पकाने वाले हैं। तो देखिए ये कुछ सॉफ्ट हो गई हैं हमारी सब्जियां। तो ऐसे हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत ही आसान तरीक़ों से हम mix veg इस तरह से घर पर बनाकर ट्राई कर सकते हैं। अभी से मुझे थोड़े आलू कच्चे लग रहे हैं, थोड़ी देर में इसको और ढक के पकाने वाली हूँ। तो ये देखिए हमारा mix veg मैंने दो से तीन मिनट तक इसको पकाया है। तो दोस्तों मेरी कढ़ाई की तलवे जो है वो थोड़े से हल्के हो गए, इस वजह से मेरी कढ़ाई पकड़ लिया है। आप इसे मोटे तलवे की कढ़ाई के में ही इसको बनाइए। तो ये देखिए अब हमारा mix veg एकदम बनकर तैयार है। तो दोस्तों अब इसको मैं निकाल लेती हूँ। मैंने गैस का फ्लेम भी बंद कर दिया है। देखिए मैं एक बाउल में इसको ट्रांसफ़र कर रही हूँ। तो कैसी लगी मेरी आज की ये रेसिपी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरी रेसिपी आपको थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching guys.